हिमाचल प्रदेश में शनिवार को कॉंग्रेस पार्टी की वरिष्ठ नेता और विधायक आशा कुमारी के निवास स्थान जंद्री घाट में देवदार के पेड़ पर आसमानी बिजली आगिरी हादसे में कोई जानी नुकसान तो नहीं हुआ लेकिन लोग डरे से हमें दिखाई दिये दरसल डलहुजी की कॉंग्रेस की विधाईका आशा कुमारी इन दिनों अपने शिमला के परवास पर है और घर में अचानक देर रात भारी बारिश के साथ बिजली कड़क रही थी बिजली कड़कने के साथ आसमानी बिजली गिनने से देवदार का एक बड़ा पेड तूट कर तुकडों में बिखर गया फिलाल उनके महल और वहां रहने वाले किसी भी विखती को कोई नुकसान नहीं पहुँचा है दूसरी और महल की देखवाल करने वाली महिला का कहना है कि दिर रात बिजली कड़क रही थी और जोर जोर से बिजली की कड़कनी की आवा जा रही थी हमने देखा कि अचानक एक बड़ा धमाका हुआ जिसके बाद एक पेड डूट कर नीचे गिर गया हाला कि हम लोग बहुत डरे थे लेकिन गनिमत रही कोई जानी नुकसान नहीं हुआ रात को जी बहुत बिजली चम करें थी और बार इस इतनी जोर से और इतने थे जोर से एक घंटे तक चलता रहा जब हम बाहर आकर चोर्च लगा कि देखा तो लवे यहां पर बिजली गिरी हुई थी तो पीड गिर गया था निक्चे को झाल, झाल, झाल.